इश्वर्या से पहले कई हसीनाओ ने देखा था बचचन बहु बनने का सपना सगाई तक पहुचा था करिश्मा और अभिषेक का प्यार रानी मुखर जी भी बचचन बहु बनने के लिए थी तैयार तो दिपानिता हुई थी जूनियर बचचन के थोके का शिकार जी हाँ एश्वर्या राय नहीं थी अभिशेक बच्चन का पहला फ्यार इस बात में कोई दोर आय नहीं कि बीते कुछ महिने एश्वर्या राय और अभिशेक बच्चन के लिए बेहत भारी गुजरे अभी एश का रिष्टा लगातार विवादों में छाया रहा कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि अभिशेक बच्चन और एश्वर्या राय के रिष्टे में सब कुछ ठीक नहीं है कहा गया कि पारीवारिक कलेश कासर दोनों के खुबसूरत रिष्टे पर भी पढ़ा था इतना ही नहीं कई रिपोर्ट्स में तो ये भी कहा गया कि सास जया और ननद श्वेता से नराज होकर एश्वर्या ससुराल छोड़ कर अपने मायके में शिफ्ट हो गई है हानकि ये सारी खबरे महज अफवा ही साबित हुई अभिशेक और एश्वर्या साथ साथ हैं वो भी राजी खुशी और जब भी दोनों एक साथ नजर आते हैं तो फैंस को कपल गोल्स देते हैं जहां भी शेक को पोफेक्ट हस्बन का अटाक दिया जाता है तो वहीं एश्व अश्वर्या को सर्व गुंट संपन बच्चन बहु कहा जाता है लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि एश्वर्या से पहले भी कई बॉलिवुड हसीनाओ ने देखा था बच्चन बहु बनने का सपना और सिर्फ सपना ही नहीं देखा था बल्कि अमिताब जया की कलौती लेकिन सब का पत्ता काट कर एश्वर या बाजी मार ले गई थी तो चलिए आपको दिखाते हैं कौन-कौन है वो हसीना है जिनकी बच्चन बहु बनने की क्वाहिश दिल की दिल में ही रह गई करिश्मा कपूर और अभिशेक बच्चन की लव स्टोरी की शुरू अच्वेता बच्चन की शादी के दौरान हुई थी 10 अक्टूबर 2002 को अपने 60 वे जनम दिन परहमिता बच्चन ने करिश्मा इश्वर्य की सगाई का एलान किया था लेकिन सगाई के चार महीने बाद ही इनका रिष्टा तूट गया कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में इनके अलगाव का जमेदार वविता कपूर को ठहराया जाता है रानी मुखर जी करिश्मा कपूर से सगाई तूटने के बाद हविशेक बच्चन की दिल को धड़काया था बंगाली बाला रानी मुखर जी ने रानी को बच्चन परिवार की बहू के तौर पर भी देखा जाने लगा था लेकिन फिल्म लागा चुनरी में दाक की शूटिंग के दौरान रानी और जया बच्चन के बीच कुछ मुद्दों पर टक्राव हो गया और बात बहस तक पहुँच गई आगे चलकर यही मनमुटाव अभिशेक और रानी के ब्रिक अप की वजह बना अश्वर्या के प्यार की खातीर अभिशेक ने अक्ट्रेस और मॉडल दिपानिता शर्मा को भी धोका दिया था रिपोर्ट से मताबिक अभिशेक ने दपानिता शर्मा का दिल बेहत संग दिली से तोड़ा था दोनों की मुलाकात सोनाली बेंदरे के जरिये हुई थी अभिशेक और दपानिता ने करीबन 10 महिने तक डेटिंग की थी दिपानिता अपने इस relation को लेकर काफी serious थी लेकिन दिपानिता के पीट पीछे अभिशेक एश्वर्या से दिल लगा बैठे थे और दिपानिता अपने टूटे दिल के साथ अकेली रह गई थी जानवी इस list में सिर्फ बॉलिवूड actresses ही नहीं बलकि अभिशेक बच्चिन के crazy fan का नाम भी एड है जिसने एश्वर्या अभिशेक की शादी के मौके पर अचानक आकर हंगामा मचा दिया था जब अभिशेक अपनी शादी की रसमे निभाने में बीजी थे तब जानवी नाम की female fan ने वच्चन के बंगले के बाहर खूब हंगामा बर पाया था उसका दावा था कि अभिशेक ने उसके साथ शादी की है और वो ही अभिशेक की असली वाइफ है इतना ही नहीं उस crazy fan ने अपने हाथ की नस काट कर जान देने की कोशिश भी की थी फिरो रेपोर्ट E24